भारतीय टीम आयरलेंड दोरे के बाद the 30th of August से एशिया कप खेलने उत्रेगी विश्व कप की तैयारियों के लिहाज से ये टूर्नामेंट बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है सबसे ज्यादा लोगों को इंतजार होगा भारत पाकिस्तान मुकाबले का ये दोनों टीमें जब एक दूसरे के खिलाफ खेलती हैं तो मुकाबले कांटे की तफ्कर का होता है अब ये दोनों ही टीमें एशिया कप 2023 में एक दूसरे के खिलाफ खेलने उत्रेंगी हालांकि इस बड़े टूर्नामेंट से पहले ही टीम इंडिया को करारा जटका लगा है दरसल केल, राहुल और श्रेयस अयर एशिया कप से बाहर हो गए हैं अब उनकी जगर टीम में अन्य खिलारियों को मौका दिया जा सकता है आईए एक नजर डाले टीम इंडिया की संभावित 15 सदफिय टीम के उपर भारत पाकिस्तान की टीमें जब भी एक दूसरे के खिलाफ खेलने उतरती है तब क्रिकेट फैंस को हमेशा एक धमाकेदार मुकाबले की उम्मीद होती है टीम इंडिया के खिलारी पाकिस्तान और श्रीलंका में होने वाले एशिया कप 2023 में खेलेंगे गौर तलब है कि BCCI और PCB के बीच चले लंबे विवादों के बाद इसे मंजूरी मिली इसका आगाज the 30th of September को होगा इस टूर्नामेंट में जब भारत और पाकिस्तान की टीमें एक दूसरे से टक्राएंगी तो एक हाई वोल्टेज ड्रामा वाले मुकाबले की सब को उम्मीद होगी बता दे कि इन दोनों के बीच the 2nd of September को मैच खेला जाएगा इशिया कप 2023 में भारतीय टीम जब खेलने जाएगी तो उनका मकसद इस टूर्नामेंट को जीत कर विश्व कप 2023 की तयारियों को पुक्ता करने का होगा पिछले दिनों इशिया कप 2023 के लिए कार्यक्रमों का ऐलान कर दिया गया है पहला मैच the 30th of August को पाकिस्तान और नेपार के बीच खेला जाएगा वही भारत और पाकिस्तान के बीच the 2nd of September को मुकाबला खेला जाएगा हाला कि एशिया कप से पहले ही भारतीय टीम के लिए बुरी खबर सामने आ रही है दरसल लंबे समय से चोट के चलते टीम से बाहर चल रहे खिलाडी केल राहुल और श्रेयस अयर एशिया कप में भाग नहीं ले पाएंगे दरसल उनकी फिटनेस के चलते टीम मेनेजमेंट किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहती पिछले दिनों एशिया कप, एशिया कप 2023 के लिए कार्यक्रमों का एलान कर दिया गया है पहला मैच the 30th of August को पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला जाएगा वही भारत और पाकिस्तान के बीच the 2nd of September को मुकाबला खेला जाएगा बता दे की एशिया कप, एशिया कप 2023 के लिए टीम इंडिया का संभावित 15 सदसीय स्क्वाड आ चुका है कप्तानी का भार रोहित शर्मा के कंधों में पर होगा बल लिबाजी, एशिया कप में ओपनिंद की जिम्मेदारी रोहित शर्मा और शुबमन गिल पर होगी वहीं टीम में ओल्राउंड की भूमिका में हार्दिक पांध्या, रवींदर जडेजा और अक्षर पतेल होंगे गैंदबाजी, गैंदबाजी की अगर बात करें तो कुल्दी प्यादव स्पिनर के तौर पर होंगे तेज गैंदबाजी की जिम्मेदारी मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, शार्दूल ठाकुर, मुकेश कुमार के पास होगी इश्या कप में टीम इंडिया का 15 सदसीय स्क्वोर्ड, रोहित शर्मा, कप्तान, शुभमन गिल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, संजु सैमसन, जितेश शर्मा, इशान किशन, विकेट कीपर, हार्दिक पांड्या, उप कप्तान, रविंद जडेजा, अत्शर पत कुल्दी प्यादव, मुहम्मद शमी, मुहम्मद सिराज, शार्दूल ठाकुर, जस्प्रीत बुम्राह